Hello everyone, this is Alix Smith, welcome to Knowledge the ambition. स्वागत है आपका करंट अफेयर टुडे के सेशन में। आज है 24th april 2020 और आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं 24th april के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। तो वीडियो को एंड तक देखना है। वीडियो के एंड में क्वेश्चन ऑफ द डे है जिसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट जो आप तक रेगुलरली पहुँचते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो का पीडीएफ जो है आपको whatsapp group या telegram चैनल से मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए गए हैं, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पूछा गया कि what is the rank of India in the World Press Freedom Index 2020। World Press Freedom Index 2020 में इंडिया की रैंक कौन सी आपको बताना है। One twenty first, one thirty eighth, one forty second या फिर वन फिफ्टी सिक्स। तो आपको बताना है इंडिया की कौन सी रैंक है जो आपकी World Press Freedom Index 2020 release हुआ है। सबसे पहले आपको याद रखना है कि ये रिलीज़ किसके द्वारा किया जाता है। ये रिलीज़ किया जाता है आपका रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर के द्वारा। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा प्रत्येक वर्ष जो है ये इंडेक्स रिलीज़ किया जाता है। और जो इंडिया की रैंक आई है इस वर्ष की 2020 की, ये वन फोर्टी सेकेंड रही है out of 180 countries. India has drop two places from last year's ranking, यानी प्रीवियस 2019 की बात करें तो इंडिया की रैंक 114 थी, लेकिन इस बार जो है आपका टू प्लेसेस का ड्रॉप आउट रहा है, तो ये पहुंच गई है वन फोर्टी सेकेंड पोजीशन पर World Press Freedom Index report में। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर टू। तो पूछा गया कि the UN English language day is observed every year on dash. आपको बताना the UN English language day प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को, 23 अप्रैल को, 21 अप्रैल को या 24 अप्रैल को। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल को यूएन इंग्लिश लैंग्वेज डे मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष। The UN English language day is observed annually on twenty third of April. It is one of the six official languages used by the United Nations throughout the organization. For English, 23rd April has been chosen to mark both the birthday and date of death of William Shakespeare. तो विलियम शेक्सपियर का बर्थडे भी होता है इसी दिन और डेथ भी उनकी 23 अप्रैल को हुई थी, तो इसी दिन को जो है चूज़ किया गया as a UN English language day, क्योंकि ये आपकी मोस्ट जो आपकी सिक्स ऑफिशियल लैंग्वेज है यूएन यूनाइटेड नेशंस में जो यूज़ होती है और उसमें से एक है। तो आपको याद रखना है 23 अप्रैल को जो है UN English language day observe किया जाता है प्रत्येक वर्ष। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, पूछा गया है the wash Karo app has been built by which of the following institute to warn about COVID nineteen containment zone and filter fake news. Wash Karo app को निम्नलिखित में से किस संस्थान ने कोविड नाइन्टीन कंट्रीब्यूशन जोन के बारे में चेतावनी देने और नकली समाचारों को फिल्टर करने के लिए जो है बनाया गया है?
ट्रिपल आई टी दिल्ली ने, ट्रिपल आई टी बेंगलुरु ने, आई आई टी आपका हैदराबाद ने या ट्रिपल आई टी इलाहाबाद ने। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी आपका जो research researchers at Indraprastha Institute of Information Technology Delhi, यानी आई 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 टी जो आपका दिल्ली है उसके द्वारा ये वॉश करो ऐप जो है बनाया गया है। को याद रखना है, इसका नाम Indraprastha Institute of Information Technology Delhi have developed an app named named Wash Karo to warn people about the coronavirus containment zone and nearby as well as help them to check whether and whether a news item about the pandemic is genuine or fake. तो जो आपकी इस महामारी की न्यूज़ है वो भी चेक होगी इसमें कि ये न्यूज़ फेक है या फिर आपकी जेन्युइन है, तो ये भी चेक होगा। और साथ में जो आपका कंटेनमेंट जोन है उसके बारे में भी लोगों को इसके बारे में पता चलेगा। तो ये आपका डेवलप की गई है app Indraprastha Institute of Information Technology Delhi के द्वारा, तो आपको याद रखना है। The app has been developed by a team led by Professor Ponnurangam Kumar Ponnurangam Kumar Guru and doctor Tav Pritesh Sethi along with the five students. तो इनके नाम भी आपको ध्यान में रखने हैं, काफ़ी इम्पोर्टेंट तो ज़्यादा नहीं है, लेकिन आपको फिर भी ध्यान में रखने कि किसके द्वारा जो है डेवलप की गई टीम, मेनली आपके प्रोफेसर्स के नाम आपको ये याद रखने हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फोर पूछा गया कि who among the following is the winner of 2020 William E Colby Military Writers Award. तो अवार्ड का नाम आपको बताना चाहिए, William E Colby Military Writers Award 2020 का विनर कौन रहा है? Paul Scheer, Steven E Shotgun, Adam Higginbotham या फिर आपका डोगल्स वी मैस्ट्रिनो। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी एडम, जो आपके एडम हैगिनबॉथम है, ये इन्होंने जीता है क्या? कॉल्बी मिलिट्री राइट्स अवार्ड 2020। अब जो आपका कॉल्बी मिलिट्री, जो आपका Colby Military Awards for his book Midnight in Midnight in Chernobyl the untold story of world's greatest nuclear disaster. तो ये इनकी बुक का नाम है, जिस बुक के लिए इन्होंने किसने एडम हैगिनबॉथम ने जो है अवार्ड जीता है, कौन सा? 2020 का William E Colby Military Writer Award. तो आपको इस अवार्ड का नाम याद रखना है, इसके विनर का नाम याद रखना है और इनकी इस बुक का नाम याद रखना है, जो क्योंकि इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। The five Five thousand dollar prize is presented annually by the Norwich University in Northfield Northfield Vermont for the outstanding book on military और इंटेलिजेंट हिस्ट्री। तो प्रत्येक वर्ष है अवार्ड दिया जाता है फाइव थाउजेंड डॉलर के प्राइस के साथ, किसके द्वारा? नॉर्विच यूनिवर्सिटी इन नॉर्थफील्ड के द्वारा। तो आपको याद रखना है ये अवार्ड दिया जाता है इसके पाँच हज़ार डॉलर प्राइस के साथ। और ये 2020 का जो अवार्ड दिया गया है William E Colby military award, ये आपका एडम हैगनबॉथम को दिया गया है। नेक्स्ट है आपका, अब एडम हैगनबॉथम की बात करें तो राइट्स फॉर द न्यू, आपके ये the New New Yorker, the New York Times magazine के लिए लिखते थे, वाइड के लिए, जी क्यू के लिए और the Smithsonian. The author of Midnight in Carnival, he lives in the New York City. तो न्यूयॉर्क सिटी से हैं ये, आपको ये भी पता होना चाहिए। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा गया कि which Indian company has been given the charge to launch the first fully digital bank of Israel. किस भारतीय कंपनी को इसराइल का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंक लॉन्च करने का प्रभार दिया गया है? विप्रो को, टीसीएस को, इन्फोसिस को या एचसीएस, एचसीएल को? तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, टीसीएस, यानी Tata Consultancy Services will launch Israel's first fully digital bank. TCS की बात करें तो TCS is India's largest software service firm. CEO है इसके प्रेजेंट टाइम पे राजेश गोपीनाथन। फाउंड हुआ था फर्स्ट अप्रैल 1968 को। रेवेन्यू यहाँ पर आपका दिया गया है, हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है और जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो टाटा ग्रुप का, टाटा ग्रुप एंड कंपनीज जो आपके Fakir Chand Kohli, J R D Tata and Tata Sons के द्वारा ये फाउंड किया गया था कि आपका टाटा कंसल्टेंसी सर्विस। तो ये इसी के द्वारा जो है आपका इसराइल का first fully fledged digital bank जो है आपका लॉन्च किया जाएगा, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछा गया कि which country has topped the world press freedom index 2020। तो आपका इसमें टॉप कौन सी कंट्री रही है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020 में? तो ये रही है आपकी नॉर्वे, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपका पूछा गया है कि what is the theme of world book day 2020। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको वर्ल्ड बुक डे कब मनाया जाता है आपको पता होना चाहिए। पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था world book day and world book and copyright day, तो इसको वर्ल्ड बुक डे के नाम से भी जाना जाता है और world book and copyright day के नाम से भी जाना जाता है। तो ये हमने सेलिब्रेट किया था कब? ये हमने ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल को सेलिब्रेट किया था। तो इस बार की इसकी थीम क्या रही है आपकी? आ, ये रही है what is the theme of world book day 2020। तो ये रही है आपकी share a story, share a story इसकी थीम रही है।
तो आपको याद रखना है वर्ल्ड बुक डे जो है आपका 23 अप्रैल को मनाया जाता है और 2020 की इसकी थीम रही थी share a story. Option A इसका सही आंसर है। यहाँ पर बात करें world book day also known as the world book and copyright day और international day of book is annual event organised by the United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. तो ये आपका United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation के द्वारा जो है यूनेस्को के द्वारा ये सेलिब्रेट किया जाता है to promote reading, publishing and copyright. तो आपको याद रखना है 2020 की इसकी थीम। नेक्स्ट हम बात करते हैं which Indian shuttler has been named as the ambassador of B W F's I am badminton campaign. आपका जो आपका वर्ल्ड जो आपका बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन है उसके मैं बैडमिंटन यानी I am badminton अभियान के राजदूत के रूप में किस भारतीय शटलर को नामित किया गया है? सानिया नेहवाल को, श्रीकांत किदाम्बी को, या फिर आपका पारुपल्ली कश्यप को, या पीवी सिंधु को? इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी यानी पीवी सिंधु को। विश्व चैंपियन पीवी सिंधु को 22 अप्रैल 2020 को बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के I am badminton अभियान का राजदूत नामित किया गया है। ईमानदार और स्वच्छ नाटक की वकालत करने के लिए जो है अभियान ये शुरू किया गया है। और बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की हम बात करें तो इसका हेडक्वार्टर है आपका कुआलालंपुर मलेशिया में और फाउंड हुआ था फाइव फिफ्थ ऑफ जुलाई 1934 को। तो आपको याद रखना है फाउंड हुआ था फिफ्थ ऑफ जुलाई 1934 को। और प्रेजेंट टाइम पे इसके प्रेसिडेंट कौन है? पॉल एरिक हायर लार्सन। इनका नाम है पॉल एरिक हायर लार्सन जो है आपकी किसके बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के प्रेसिडेंट है। तो आपको याद रखना है पीवी सिंधु को जो है एज अ ब्रांड एम्बेसडर इसका जो आपका I am badminton campaign है इसका एम्बेसडर जो है वो नामित किया गया है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 9, पूछा गया कि who among the following reported that air pollution in India has reached 20 years low. तो ये आपकी रिपोर्ट हाल ही में कल की रिपोर्ट आई है। तो नासा ने जो आपकी रिपोर्ट दी है कि जो इंडिया का पॉल्यूशन रिपोर्ट है यानी इंडिया में पॉल्यूशन है has reached 20 years low, 20 years low काफ़ी बेहतर सिचुएशन हो गई है। The National Aeronautics and Space Administration announce on April 22 that the air pollution in India has reached a 20 years low, यानी 22 वर्ष जो आपका 22 वर्षों में जो आपका कार्य होना था पॉल्यूशन के बाद पॉल्यूशन कंट्रोल में, तो वो आपका 20 इयर्स लो हो गया। इंडिया का पॉल्यूशन काफ़ी साफ मौसम हो गया है, जैसे कि एक तस्वीर लॉन्च की गई थी नासा के द्वारा। तो काफ़ी फ़र्क पड़ा है लॉकडाउन के कारण, क्योंकि पॉल्यूशन नहीं हो रहा है तो काफ़ी स्वच्छ वातावरण हो गया है इंडिया का। हेडक्वार्टर है आपका नासा का वॉशिंगटन डीसी यूनाइटेड स्टेट में और फाउंड हुआ था ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई 1958 को। नेक्स्ट है आपका कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर वन लाइनर भी हम डिस्कस करेंगे। Nirmala Sitharaman attends the fifth annual meeting of board of governors of the new development bank. तो आपको याद रखना है निर्मला सीतारमन के द्वारा अटेंड की गई जो आपकी फिफ्थ एनुअल मीटिंग है board of governors of the new development bank की। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि reserve bank cancel licence of Goa's oldest Mapusa urban cooperative bank. तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो है आपका लाइसेंस रद्द कर दिया गया है किसका, गोवा के ओल्डेस्ट जो आपका मैसपा अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है उसका लाइसेंस रद्द कर दिया गया है। और N Kamakodi reappointed as MD and CEO of City Union Bank. तो सिटी यूनियन बैंक के जो आपके एमडी एंड सीईओ नियुक्त हुए हैं नए, ये हुए आपके एन कामाकोदी, ये रीअपॉइंट हुए हैं। तो आपको याद रखना है आरबीआई के द्वारा जो है ये रीअपॉइंट कर दिए गए हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं Lebanon become first Arab nation to legalise marijuana cultivation. तो मैरिजुआना कल्टीवेशन को जो फर्स्ट अरब नेशन ने लॉन्च आपका लीगलाइज किया है वो किया है लेबनान ने। तो आपको याद रखना है मैरिजुआना आपको पता होगा, इसे आपका कैनबीज भी कहते हैं, जिसे हम अपनी हिंदी में कहें तो आपकी जैसे भांग होती है, चरस होती है, तो उसे मैरिजुआना कहा जाता है, इसका साइंटिफिक नेम है। तो कैनबीज भी इसको कहा जाता है। और लेबनान जो फर्स्ट अरब नेशन बन गया है टू लीगलाइज इट्स कल्टीवेशन, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपका कुछ इंपॉर्टेंट आपके इंपॉर्टेंट डेज जिन्हें हम डेली बेसिस पर रिवाइज करते हैं, तो जल्दी से इन्हें हम देख लेते हैं। उत्कल दिवस आपका फर्स्ट अप्रैल को मनाया जाता है और उड़ीसा डे जो है आपका फर्स्ट अप्रैल को ही सेलिब्रेट किया जाता है। Second April world autism awareness day, theme रही थी the transition of adulthood. Fourth April को international day of mine awareness, fifth April को आपका नेशनल मैरीटाइम डे मनाया जाता है और सेवन्थ अप्रैल को world health day, eighth April को इंटरनेशनल रोमानी डे मनाया जाता है। टेंथ अप्रैल को बात करें तो वर्ल्ड होम्योपैथी डे मनाया जाता है और थीम रही थी enhancing the scope of homeopathy in public health. Eleventh April को national safe motherhood day, international day of human space flight जो है ट्वेल्थ अप्रैल को मनाया जाता है और ट्वेल्थ अप्रैल को ही आपका ईस्टर फेस्टिवल भी मनाया जाता है। थर्टीन अप्रैल को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था थर्टीन अप्रैल 1999 को और फोर्टीन अप्रैल को बी आर अंबेडकर रिमेम्बरेंस डे मनाया जाता है। World Chagas disease day important है, फर्स्ट टाइम सेलिब्रेट किया गया है फोर्टीन ऑफ अप्रैल 2020 को, तो आपको याद रखना है प्रत्येक वर्ष फोर्टीन अप्रैल को ही मनाया जाएगा। हिमाचल डे आपका पंद्रह अप्रैल को मनाया जाता है और इक्कीस अप्रैल की बात करें तो नेशनल सिविल सर्विस डे भी मनाया जाता है और twenty seven April world earth day मनाया जाता है, वर्ल्ड मदर अर्थ डे और जो ट्वेंटी थर्ड अप्रैल है world book day, book day बुक एंड कॉपीराइट डे, जिसे वर्ल्ड बुक डे के नाम से भी जाना जाता है। और थीम आपकी क्या रही है, हमने पहले डिस्कस कर ली, शेयर अ स्टोरी। और वर्ल्ड लिवर डे आपका उन्नीस अप्रैल को मनाया जाता है। U UN Chinese language day twenty April को, और जो आपका यूएन इंग्लिश लैंग्वेज डे है वो आपका 23 अप्रैल को। और 24th april की बात करें तो नेशनल पंचायती राज डे मनाया जाता है। आज आपका नेशनल पंचायती राज डे है और साथ ही में सचिन तेंदुलकर बर्थडे भी है आज ही के दिन। तो आपको ये दोनों भी याद रखने हैं, नेशनल पंचायती राज डे और 24th april को ही आपका सचिन तेंदुलकर बर्थडे भी आपका सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये थे हमारे आज के कुछ important current affair. Question of the day में आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। पूछा गया कि किस राज्य ने हाल ही में राज्य के जल निकाय को गहरा करने के लिए अपने सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान का तीसरा संस्करण लॉन्च किया है? गुजरात ने, उत्तर प्रदेश ने, हरियाणा ने या महाराष्ट्र ने? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। लास्ट वीडियो में क्वेश्चन पूछा गया था, name the winner of Chinese virtual grand prix 2020। इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी, यानी जो आपके चार्ल्स लेक्लेर्क थे, ये आपकी चाइनीज़ वर्चुअल ग्रैंड प्रिक्स के 2020 के विनर रहे हैं। तो क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ आप नॉलेज ambition के सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जुड़ सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए गए हैं और डेली बेसिस पर जरूर जुड़िएगा नॉलेज ambition पर। यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर कंप्लीट कवरेज मिलेगा current affairs का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। Best of luck for a bright future.